तो है विभूचित गोविंद राधे।
वे ही बने जग पुनि जड़ क्यों बता दे।
वे ही बन जग मुनि जड़ क्यों बता दे।
भगवान विभूचित कहलाते हैं। हम लोग भी चित्त हैं, लेकिन अणुचित हैं। चित्त माने चेतन। ये देखो हाथ काम कर रहा है, आंख, कान, नाक, रसना, हाथ, पैर सब, इसमें चेतना डालने वाला है ना वो आत्मा। और भगवान तो महाचेतन है, चेतन चेतना नाम, वो तो चेतनों को चेतना देने वाला है। इतना बड़ा चेतन है और वही संसार बना। ये संसार जो आप लोग देखते हैं ये भगवान है। तदात्मानम स्वयमकुरुत, वेद कह रहा है तैत्तिरीयोपनिषद दूसरी बल्ली का सातवां अनुवाक। आत्मानम स्वयं संसार बन गया। न चांतर न बहिर्जस्य न पूर्वम नापि चापरम, पूर्वा परम बहिश्चांतर जगतो यो जगच्चया। जगच्च वो जगत है। तो ये जगत जब बना वो महाचेतन, तो जड़ कैसे बन गया? ये पृथ्वी, ये जल, ये तेज, ये वायु, ये आकाश, ये सब जड़ है ना। अरे आपका शरीर ही जड़ है।
ये आश्चर्य है ना? अगर ये कहो कि भगवान संसार नहीं बना, भगवान से संसार बना, वही एक बात है। ये तो वायुमानि भूतानि जायन्ते, जड़ कहां से आ गया? और भी बातें हैं विचित्र कि भगवान तो आनंद सिंधु है और जगत दुखमय, कहीं आनंद का एक कण भी नहीं। वो तो भूमा है, अनंत सुख है, और संसार में सब भटक रहे हैं उसी सुख के लिए। यहां भी नहीं, स्वर्ग में भी नहीं, कहीं नहीं। और आनंदाध्येव खलमिमान भूतानि जायन्ते। मां जो है आनंद है, और उससे पैदा हुई संतान में आनंद का लवलेश नहीं। संसार में तो भैंस से घोड़ा नहीं पैदा होता, मनुष्य से मनुष्य पैदा होता है, भैंस से भैंस पैदा होती है। आनंद से आनंद निकलना चाहिए, चेतन से चेतन निकलना चाहिए। आश्चर्य है। हाँ, बुद्धि काम नहीं करती, नहीं तो जहां बुद्धि न काम करे वही भगवान हुआ करता है। हाँ, अच्छा बता देंगे फिर।